हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब चैनल BIOLOGY MENTOR में आपका स्वागत है। आज हम डीएनए द्विगुणन या DNA Replication के विषय में पढ़ेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। डीएनए द्विगुणन या DNA Replication, रेप्लिका का अर्थ होता है कॉपी तैयार करना। तो इस तरह से DNA Replication का अर्थ है डीएनए से डीएनए का निर्माण करना। डीएनए से डीएनए की बनने की प्रक्रिया को ही DNA Replication कहते हैं। डीएनए द्विगुणन कोशिका विभाजन की इंटरफेस की एस प्रावस्था में होता है। जो सेल साइकिल है उसमें जी वन, एस और जी टू फेज आते हैं इंटरफेस के अंतर्गत, और उसके बाद एम फेज आता है जो कि हम माइटोसिस फेज कहते हैं। तो इस तरह से इंटरफेस के एस प्रावस्था में डीएनए से डीएनए का निर्माण होता है। डीएनए द्विगुणन अर्ध संरक्षित प्रकार का होता है। अर्ध संरक्षित का अर्थ है कि डीएनए से अगर डीएनए बनता है तो नए डीएनए में एक पेरेंटल स्ट्रैंड होता है और दूसरा स्ट्रैंड नया सिंथेसाइज्ड होता है। तो इस प्रकार डीएनए से डीएनए जब बनता है तो इसे हम अर्ध संरक्षित प्रकार या semi conservative mode of DNA replication कहते हैं। इसके विषय में पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में या आई बटन में जाकर उसे देख सकते हैं। डीएनए द्विगुणन डीएनए अणु में कुछ विशिष्ट स्थान पर शुरू होता है, उस स्थान को समारंभन स्थल या ORI origin of replication कहते हैं। तो मनुष्य के एक डिप्लॉयड सेल में अगर डीएनए की बात करें तो लगभग 2.2 मीटर लंबा डीएनए एक डिप्लॉयड सेल में पाया जाता है। तो इस तरह से डीएनए की लंबाई बहुत अधिक होती है। तो उसमें एक सिरे से अगर लगातार रेप्लिकेशन हो दूसरे सिरे की तरफ, तब काफ़ी ज़्यादा समय भी लगेगा। तो इसीलिए रेप्लिकेशन एक से अधिक जगह से शुरू हो, उसके लिए डीएनए में कई स्थान होते हैं जहाँ से रेप्लिकेशन साथ साथ शुरू हो जाता है। तो ऐसे स्थान जहाँ पर डीएनए से डीएनए बनने की प्रक्रिया शुरू हो, उन स्थानों को डीएनए में ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन या समारंभन स्थल कहा जाता है। अगर हम बात करें कि एक मनुष्य के डिप्लॉयड सेल में डीएनए की लंबाई बहुत अधिक होती है, 2.2 मीटर लंबा डीएनए पाया जाता है। अगर हम डीएनए की संरचना की बात करें तो डीएनए की संरचना एक मनुष्य की डिप्लॉयड सेल में काफ़ी अधिक होती है। अगर हम डीएनए की संरचना अगर हम यहाँ पे बनाएं तो इस तरह से डीएनए की जो संरचना है काफ़ी लंबी होती है। 2.2 मीटर लंबा डीएनए एक डिप्लॉयड सेल में पाया जाता है। तो अगर एक सिरे से अगर हम इसको 3 प्राइम, इसको 5 प्राइम और दूसरे को 5 प्राइम और इसको 3 प्राइम माने, तो एक सिरे से अगर डीएनए से डीएनए बनने की DNA Replication शुरू हो तो दूसरे साइड तक पहुंचने में काफ़ी ज़्यादा समय भी लगेगा।
और इसी तरह से अगर दूसरे साइड से भी DNA Replication हो, दोनों साइड से हो, तो भी काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा। तो इसी चीज़ से बचने के लिए डीएनए में काफ़ी स्थान ऐसे हैं जहां से अलग-अलग तरीके से साथ-साथ रेप्लिकेशन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। तो ये जो स्थान है इनको ORI या ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन कहा जाता है। तो सबसे पहला काम क्या है कि डीएनए के अलग-अलग स्थानों से रेप्लिकेशन हो, इसलिए सबसे पहले क्या करना होगा कि डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को एक दूसरे से अलग करने की जरूरत है। तो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे से अलग करने के लिए या डीएनए के स्ट्रैंड को खोलना जरूरी है। तो हेलिकेज नामक एंजाइम की सहायता से, जो हेलिकेज नामक एंजाइम है, हेलिकेज नामक एंजाइम की सहायता से डीएनए के जो अलग-अलग जो पार्ट्स हैं, डीएनए के स्ट्रैंड हैं, दोनों दोनों स्ट्रैंड खुलना शुरू होता है। तो एक साथ एक साइड से दूसरे साइड तक लगातार डीएनए का स्ट्रैंड खुलना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत भी होती है और हाइड्रोजन बॉन्ड जो कि अट्रैक्शन फोर्स वाले होते हैं, इन्हें एकदम से लगातार तोड़ना और दोनों स्ट्रैंड एक साथ खोलना, तो ये काफ़ी इम्पॉसिबल काम होता है। तो इसीलिए कुछ स्थान से लगातार डीएनए खुलता जाएगा और डीएनए नया डीएनए भी बनता जाएगा। तो इस तरह से अगर हम इसको एक सरल तरीके से बनाएं तो इस तरह से डीएनए का इस तरह से इनकी संरचना ऐसी हो जाएगी। तो कहीं कहीं पे ये जो डीएनए है आ, इस तरह से खुलना शुरू हो जाएगा। इस तरह से अगर हम माने इसको थ्री प्राइम फाइव प्राइम और फाइव प्राइम थ्री प्राइम, तो कुछ स्थान से डीएनए खुलना शुरू हो जाता है। इसे हम रेप्लिकेशन बबल इनको कहते हैं। तो अब जो बीच का ये भाग है ये भी कुछ समय बाद ही खुलेगा, क्योंकि इनके बीच में अभी क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड है, दोनों स्ट्रैंड हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो अगर ये इनके बीच का ये ये भाग भी अगर खुलेगा तो कुछ कुछ इस तरह की डीएनए की संरचना यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब इस तरह से डीएनए की संरचना अब यहाँ पर हो जाएगी, इस तरह से डीएनए की यहाँ पर संरचना हो जाएगी और इसे हम रेप्लिकेशन बबल इसको कहते हैं। ठीक है, ये रेप्लिकेशन बबल है। अगर इसको बीचों बीच अगर हम लोग देखें तो ये ये एक ORI है और यहाँ से दोनों ही दिशा में रेप्लिकेशन की प्रक्रिया शुरू होती है। तो इस तरह से जो dna se dna जब बनेगा, सबसे पहला काम क्या है, डीएनए एक हेलिकेज एंजाइम की सहायता से इनके हाइड्रोजन बॉन्ड टूटते हैं और जिसकी वजह से अब क्या होगा, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड खुलना शुरू हो जाएगा। अब एक एक प्रॉब्लम इसमें और आती है, अगर यहाँ पर जैसे इलेक्ट्रिक वायर होते हैं, दो वायर अगर लिपटे, दोनों वायर को हम एक एनर्जी लगा के खोल दें, कुछ समय बाद उसको छोड़ दें तो वापस वो वायर लिपटने लगते हैं, इसीलिए क्योंकि उनके बीच में कॉइलिंग टेंशन होता है। इसी तरह से इनकी कॉइलिंग टेंशन को दूर करने के लिए एक एंजाइम इसमें और होता है जिसको कहते हैं टोपोआइसोमरेज। टोपोआइसोमरेज एंजाइम क्या करेगा, इनके जो डीएनए के स्ट्रैंड है उसमें कटाव का काम करेगा, इसे कट लगा देगा। कट लगाने के बाद कॉइलिंग टेंशन दूर हो जाएगा, जिसकी वजह से अब डीएनए के जो स्ट्रैंड होंगे आपस में नहीं मिलेंगे। इसके अलावा एक एंजाइम और होता है जो जिनको कहते हैं SSB, single strand binding protein, SSB या इनको कहते हैं single strand binding protein. Single strand binding protein क्या करेगा, ये स्ट्रैंड जो सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग जो प्रोटीन होगा वो क्या करेगा, जो डीएनए के जो स्ट्रैंड है उनको पकड़े रखेगा, सिंगल स्ट्रैंड इस तरह से पकड़े रखेगा जिससे कि ये वापस आ, ये आपस में एक दूसरे के साथ ना लिपट सके। तो इस तरह से कई एंजाइम्स कार्य करते रहते हैं। तो इस तरह से तो डीएनए के जो दोनों ही रज्जुक हैं वह जब अलग अलग हो जाएंगे, इस तरह से अगर धीरे धीरे यहाँ पर हम लोग देखें तो जो ये स्ट्रैंड है इस तरह से आगे स्ट्रैंड किस तरह से होगा, अगर इनके बीच में यहाँ पर ये स्ट्रैंड यहाँ पर कट लग गया तो स्ट्रैंड कुछ कुछ इस तरह से दिखाई देंगे, इस तरह से ये स्ट्रैंड अब दिखाई देंगे, ठीक है। तो इस तरह से अगर फिर इस स्ट्रैंड को अगर देखा जाए तो कुछ कुछ ये स्ट्रैंड इस तरह से दिखाई देंगे। इस तरह से अंत में ये जो स्ट्रैंड होंगे ये रेप्लिकेशन फोर्क इसको कहेंगे। और फिर ये जो स्ट्रैंड होंगे ये धीरे धीरे दोनों ही जो स्ट्रैंड है इनको हम क्या कहेंगे, टेम्पलेट कहेंगे। तो DNA Replication में प्रत्येक रज्जु एक टेम्पलेट की तरह कार्य कर करेगा। टेम्पलेट का अर्थ क्या है, जैसे एक ये टेम्पलेट है, इसमें ये three prime to five prime है और दूसरा डीएनए का स्ट्रैंड ये है, ये five prime to three prime है, ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है। अगर पहले स्ट्रैंड में कोई नाइट्रोजनस क्षार है जैसे ए टी टी सी जी है, तो इसका जो दूसरा स्ट्रैंड नया स्ट्रैंड बनेगा उस स्ट्रैंड में वो स्ट्रैंड किस तरह से बनेगा, इसके स्ट्रैंड के जो नाइट्रोजनस बेस हैं इनके कॉम्प्लीमेंट्री उसमें नए नाइट्रोजनस बेस पेयर का यहाँ पे निर्माण होगा। ए के अपोजिट यहाँ पर थाइमिन आएगा, थाइमिन के अपोजिट एडेनिन आएगा, एडेनिन थाइमिन के अपोजिट फिर एडेनिन, साइटोसिन है तो यहाँ पर ग्वानिन आएगा और ग्वानिन है तो यहाँ पर साइटोसिन। इस तरह से नया जो स्ट्रैंड होगा वो पुराने स्ट्रैंड को देख के उसी के अनुसार उसके कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर को यहाँ पे लाएगा। तो इस तरह से टेम्पलेट का अर्थ होगा ऐसा डीएनए का स्ट्रैंड जिसको देखकर नया डीएनए स्ट्रैंड उसी क्रम में नाइट्रोजनस बेस लाएगा और नया डीएनए का स्ट्रैंड यहाँ पर बनेगा।
चूंकि dna की लंबाई बहुत अधिक होती है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि जो dna की लंबाई होती है एक डिप्लॉयड सेल में लगभग 2.2 मीटर होती है, बहुत बड़ा dna होता है। तो इसीलिए dna से dna बनने के लिए सबसे पहले पहला काम क्या, dna को खोलना। तो इसीलिए हेलिकेज नामक एंजाइम की सहायता से dna के दोनों स्ट्रैंड को खोलने की जरूरत है। दोनों स्ट्रैंड के बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने का काम कौन करेगा, हेलिकेज एंजाइम करेगा। और साथ ही साथ ये हेलिकेज एंजाइम की सहायता से dna के स्ट्रैंड खुल तो जाएंगे, लेकिन उनके बीच में जो स्ट्रैंड है वापस ना जुड़ पाए, इसीलिए dna के स्ट्रैंड में कट लगाने का कार्य कौन करेगा, टोपोआइसोमरेज, जिससे कि dna के दोनों स्ट्रैंड की कॉइलिंग टेंशन दूर हो जाए, जिससे कि वो आपस में अब ना जुड़ पाए। अब अंत में जो dna का जो स्ट्रैंड है किस तरह से दिखाई देगा, ये वाई के आकार का दिखाई देगा। इस तरह से, जैसे ये जो स्ट्रैंड है इस तरह से वाई के आकार का दिखाई देगा। और इस संरचना को ही प्रतिकृति द्विशाख या रेप्लिकेशन फोर्क कहा जाता है। यहाँ आप देखेंगे डायग्राम में dna के दो स्ट्रैंड थे। पहला जो स्ट्रैंड है उसकी पोलैरिटी है थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम और दूसरे की पोलैरिटी है या जो ध्रुवणता है वह है five prime to three prime. और दोनों ही जो स्ट्रैंड है dna के अलग हो गए हैं। अब इन स्ट्रैंड को हम टेम्पलेट dna के स्ट्रैंड कहते हैं, टेम्पलेट स्ट्रैंड इनको कहते हैं। अब dna से dna बनने के लिए रॉ मटेरियल की भी आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर dna से dna बनने के लिए अर्थात DNA Replication के लिए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट डीएनटीपी दोहरा कार्य करेगा। जो डीएनटीपी है वह यहाँ पर दोहरा कार्य करेगा। डीएनटीपी के रूप में एटीपी सीटीपी, यहाँ पर एटीपी सीटीपी जीटीपी और टीटीपी ये जो हैं ये डीएनटीपी विभिन्न प्रकार के डीएनटीपी हैं। ये दो प्रकार से कार्य करेंगे। इनमें जैसे इनमें होगा क्या, इनमें तीन फॉस्फेट उपस्थित होते हैं। एक प्रकार से तो ये न्यूक्लियोटाइड्स तो हैं ही हैं, लेकिन साथ साथ में दो एक्स्ट्रा फॉस्फेट यहाँ पे उपस्थित हैं, जिनकी वजह से ये काफी एनर्जेटिक होते हैं, काफी इसमें ऊर्जा संग्रहित होती है। तो ये क्या करेंगे, ये दो कार्य करेंगे। नंबर पहला, dna के निर्माण के लिए एक आधारी पदार्थ के रूप में एक प्रकार से न्यूक्लियोटाइड का कार्य करेंगे। न्यूक्लियोटाइड के रूप में ये आकर नए dna के रूप में जुड़ते जाएंगे और इनको जोड़ने के लिए इनके बीच में जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड को बनाने के लिए भी एनर्जी की आवश्यकता है। तो यह एनर्जी कहाँ से प्रोवाइड होगी, जो इनमें जो दो एक्स्ट्रा फॉस्फेट जो समूह है उनकी वो क्या करेंगे, वो यहाँ पे ऊर्जा के रूप में न्यूक्लियोटाइड्स को जोड़ने का कार्य करेंगे। तो डीएनटी भी दो प्रकार का कार्य करेगा। नंबर पहला, dna निर्माण के लिए एक आधारित पदार्थ अर्थात न्यूक्लियोटाइड के रूप में ये कार्य करेगा। दूसरा।
न्यूक्लियोटाइडों के बहुलकीकरण अर्थात न्यूक्लियोटाइड से न्यूक्लियोटाइड के जोड़ने के लिए ऊर्जा प्रदान करने का भी कार्य करेगा। अब डीएनए टेम्पलेट पर प्राइमेज नामक एंजाइम की सहायता से आरएनए प्राइमर का निर्माण होता है। अब क्या होगा कि डीएनए से डीएनए की संरचना बनेगी कैसे, क्योंकि हमने अभी देखा कि डीएनए जब अलग अलग हो जाता है इसमें दो प्रकार के स्ट्रैंड बन गए। नंबर पहला three prime to five prime वाला स्ट्रैंड एक बन गया, दूसरा five prime to three prime. इस प्रकार हमारे पास दो स्ट्रैंड है। अब नया डीएनए बनेगा कैसे? डीएनए पॉलीमरेज नामक एंजाइम की सहायता से डीएनए का निर्माण होगा, लेकिन जो डीएनए पॉलीमरेज नामक एंजाइम है वह स्वयं डीएनए से डीएनए का निर्माण नहीं कर सकता है। डीएनए से डीएनए बनाने के लिए सबसे पहले डीएनए पॉलीमरेज स्वयं डीएनए के सिंथेसिस को स्टार्ट नहीं कर सकता है, इसीलिए वह एक आरएनए प्राइमर की हेल्प चाहता है। आरएनए प्राइमर का अगर निर्माण हो जाता है डीएनए के स्ट्रैंड की एक साइड की तरफ, तब जाके डीएनए पॉलीमरेज आराम के साथ डीएनए का नया स्ट्रैंड का निर्माण कर सकता है। तो सबसे पहले आरएनए प्राइमर की आवश्यकता है। तो आरएनए प्राइमर क्या है? एक आरएनए का छोटा सा स्ट्रैंड है, सिंगल स्ट्रैंडेड जो आरएनए है, आरएनए प्राइमर, उसका होना जरूरी है, तब जाके डीएनए पॉलीमरेज कार्य करेगा। तो सबसे पहला कार्य क्या है? नंबर पहला कि जो प्राइमेज एंजाइम है, इस एंजाइम की सहायता से आरएनए प्राइमर का निर्माण होगा। अब दो चीजें जाननी आवश्यक है। नंबर पहला, जो डीएनए की जो सिंथेसिस होगी, डीएनए की जो सिंथेसिस होगी, डीएनए की जो सिंथेसिस होगी, नया डीएनए जब बनेगा हमेशा वह five prime to three prime direction में बनेगा। Five prime to three prime direction में नया डीएनए बनेगा। दूसरी चीज याद रखने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि जो जो टेम्पलेट रीडिंग होगी, जो टेम्पलेट रीडिंग होगी, टेम्पलेट रीडिंग होगी, रीडिंग होगी वह किस डायरेक्शन में होगी? वह होगी वह होगी आपके three prime to three prime to five prime direction में टेम्पलेट की रीडिंग होगी। रीडिंग का अर्थ ये कि क्योंकि जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है, जैसे यहाँ पर एक स्ट्रैंड है three prime to five prime, three prime to five prime एक टेम्पलेट स्ट्रैंड है, तो डीएनए पॉलीमरेज कहाँ से कहाँ की तरफ मूवमेंट करेगा? थ्री प्राइम से फाइव प्राइम की तरफ यहाँ पर क्या करेगा, आगे धीरे धीरे बढ़ेगा। उनको देख देख के उनमें जो न्यूक्लियोटाइड होंगे, जो नाइट्रोजनस बेस होंगे, उसी के कॉम्प्लीमेंट्री नया नाइट्रोजनस बेस जुड़ता जाएगा या जोड़ता जाएगा वो। तो इस तरह से डीएनए पॉलीमरेज क्या करेगा, टेम्पलेट की रीडिंग किस से किस डायरेक्शन में करेगा, हमेशा three prime to five prime में। और नया डीएनए हमेशा किस डायरेक्शन में बनेगा, five prime prime to three prime में। तो इसको याद रखना बहुत जरूरी है।
तो यहाँ देखेंगे आ, पहला जो स्ट्रैंड है जिसमें पोलरिटी क्या है, three prime to five prime है, इसमें नया डीएनए कैसे बनेगा? नया डीएनए हमेशा five prime to three prime direction में बनता है। तो सबसे पहले यहाँ पर प्राइमेज नामक एंजाइम की सहायता से एक क्या बनेगा, आरएनए प्राइमर यहाँ पे बन गया, ठीक है, ये आरएनए प्राइमर यहाँ पर बन गया। अब डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पे आएगा, इस तरह से डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पे आया। वह डीएनए पॉलीमरेज क्या करेगा, वह डीएनए पॉलीमरेज अब डीएनए की सिंथेसिस करेगा, डीएनए का संश्लेषण करेगा हमेशा five prime to three prime direction. जैसे यहाँ पे आया, इस तरह से धीरे धीरे आगे की तरफ यहाँ पे बढ़ता जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पर five prime to three prime direction में डीएनए बन रहा है और ये रुक नहीं रहा है, लगातार यहाँ तक बन गया। अब क्या होगा, धीरे धीरे ये स्ट्रैंड भी आगे खुलता जाएगा और इस, इसका डायरेक्शन धीरे धीरे यहाँ तक, जो डीएनए टेम्पलेट है three dash to five dash जो टेम्पलेट है उसमें five prime to three prime direction में नया डीएनए की सिंथेसिस लगातार होती जाएगी। तो क्योंकि यहाँ पर लगातार डीएनए की सिंथेसिस हो रही है, इसे सतत संश्लेषण कहेंगे। और इस स्ट्रैंड को क्योंकि यहाँ लगातार बिना रुके हुए लगातार डीएनए की सिंथेसिस हो रही है, इसे कॉन्टिन्यूअस स्ट्रैंड कहा जाता है। अब हम बात करते हैं दूसरे स्ट्रैंड की। दूसरे स्ट्रैंड की पोलरिटी क्या है, five prime to three prime polarity, यहां से यहां की तरफ, क्योंकि हमेशा जो नया डीएनए बनेगा, याद रखिएगा कि नया डीएनए ये खुला हुआ भाग है, अभी ये भाग खुला नहीं है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड इसमें अभी भी है, तो खुले हुए भाग से अंदर की तरफ हमेशा नया डीएनए बनेगा, खुले हुए भाग से हमेशा अंदर की तरफ नया डीएनए बनेगा। और डीएनए हमेशा नया जब बनेगा तो five prime to three prime direction में बनेगा, और रीडिंग टेम्पलेट की किस डायरेक्शन में होगी, three prime to five prime. अब प्रॉब्लम इस स्ट्रैंड में आ रही है, जो दूसरा स्ट्रैंड की हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पर रीडिंग करनी है नीचे की तरफ, क्योंकि रीडिंग हमेशा क्या होगी, three prime to five prime में। ये टेम्पलेट स्ट्रैंड है ये वाला। अब रीडिंग होनी है इस डायरेक्ट, क्योंकि यहाँ पर ऊपर की तरफ थ्री है और नीचे की तरफ फाइव है, ठीक है। अब डायरेक्शन तो रीडिंग की होनी है three prime to five prime, तो पढ़ना नीचे की तरफ है, देखना नीचे की तरफ और चलना ऊपर की तरफ। चलने का मतलब नया जो डीएनए का स्ट्रैंड बनेगा ये बनेगा five prime to three prime, और क्योंकि अंदर की तरफ बनेगा, ये होगा कैसे? अब क्योंकि रीडिंग तो हमेशा three prime to five prime में होनी है। जब पहला स्ट्रैंड जो इस स्ट्रैंड पे, इस टेम्पलेट पे बना, तो यहाँ पर आरएनए प्राइमर आया, थोड़ा आगे तक यहाँ तक नया स्ट्रैंड बना, पहले ये स्ट्रैंड इतना बना, उसी के साथ साथ यहाँ पर इस स्ट्रैंड में यहाँ पर क्या आया, आरएनए प्राइमर आया। अब ये कहाँ की तरफ, आगे की तरफ रीडिंग कहाँ होनी है, three prime to five prime की डायरेक्शन में रीडिंग होनी है। तो ये यहाँ से लेके अब आरएनए प्राइमर आ गया तो डीएनए पॉलीमरेज अब क्या करेगा, डीएनए की सिंथेसिस इस दिशा में करेगा। तो हमेशा डायरेक्शन डीएनए की नए सिंथेसिस की डायरेक्शन हम क्या होती है, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम। तो ये वाला क्या कहलाएगा, फाइव प्राइम सिरा, और ये सिरा क्या कहलाएगा, थ्री प्राइम सिरा। अब जो कॉन्टिन्यूअस जो सिंथेसिस हो रही है पहले स्ट्रैंड में, अब डीएनए आगे तक यहाँ उसी दिशा में आगे तक बढ़ रहा है, इतनी सिंथेसिस यहाँ होगी, नया डीएनए इतना बन गया। अब उसी के साथ साथ अब क्या होगा, क्योंकि जो आरएनए प्राइमर है वो यहाँ पर लगा है, अब आरएनए इतना लग गया है और डीएनए इतना बन गया है, लेकिन अब इस डायरेक्शन में नया डीएनए बनना है, तो दूसरा आरएनए प्राइमर की यहाँ पर आवश्यकता होगी, क्योंकि वो आरएनए प्राइमर तो नहीं आ सकता है। आरएनए प्राइमेज की सहायता से नया आरएनए प्राइमर यहाँ पर बनेगा, और बनने के बाद डीएनए पॉलीमरेज की सहायता से अब अब नया जो स्ट्रैंड बनेगा, इतना पीस यहाँ पर और बन गया, इतना डीएनए का पीस और बन गया, डीएनए का छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स के रूप में डीएनए की सिंथेसिस हो रही है। और सेम वही चीजें हो रही है, three prime to five prime में रीडिंग हो रही है डीएनए, यहाँ पे नाइट्रोजनस बेस को पढ़ा जा रहा है, देखा जा रहा है, उसी के कॉम्प्लीमेंट्री बेसेस आ रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, और नीचे की तरफ स्ट्रैंड यहाँ की तरफ ऐसे ऐसे बन रहा है, और ये जो डायरेक्शन है ये फाइव प्राइम सिरा कहलाएगा और ये इसका थ्री प्राइम सिरा। तो five prime to three prime नया डीएनए की सिंथेसिस हो रही है, और रीडिंग कहाँ हो रही है, थ्री टू फाइव डायरेक्शन में। क्लियर हो रहा है ये चीजें। अब डीएनए के जो कंटिन्यूअस स्ट्रैंड था वो यहाँ से आगे की तरफ यहाँ तक बढ़ गया, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम ये ठीक जा रहा है, और लेकिन जो दूसरा स्ट्रैंड है एक आरएनए प्राइमर की और जरूरत पड़ेगी, यहाँ पर आरएनए प्राइमर एक और आएगा, और ऐसे ही फिर सिंथेसिस यहाँ की तरफ शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से अब धीरे धीरे अब अंदर के जो बेसेज हैं धीरे धीरे ये खुलते जाएंगे, और यहाँ पर इसकी सिंथेसिस अंदर की तरफ हो जाएगी, और एक आरएनए प्राइमर यहाँ पर और आएगा और उसकी सिंथेसिस इस तरह से होगी। तो धीरे धीरे इसमें किस तरह से होगी, यहाँ से ये कंटिन्यूसली यहाँ तक होगा, और इसमें अलग अलग आरएनए प्राइमर आते जाएंगे, और इस तरह से डीएनए की सिंथेसिस यहाँ पर होती जाएगी। और क्योंकि हम देख रहे हैं कि जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है three prime to five prime template strand पे डीएनए की सिंथेसिस कंटिन्यूअस हो रही है, नए डीएनए का जो स्ट्रैंड है वो कंटिन्यूअस बन रहा है, इसीलिए इस डीएनए के स्ट्रैंड को हम अग्रज रज्जुक या लीडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। और फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है उसमें डीएनए की सिंथेसिस डिसकंटिन्यूअस हो रहा है, रुक रुक कर डीएनए के के स्ट्रैंड बन रहे हैं, इसीलिए इसीलिए इसे हम पश्चगामी रज्जुक या लेगिंग स्ट्रैंड कहते हैं। और डीएनए के जो छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स बने, इन फ्रेगमेंट्स को हम ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहते हैं। और अंत में ये फ्रेगमेंट्स जो डीएनए लाइगेज नामक एंजाइम होता है, डीएनए लाइगेज नामक जो एंजाइम होता है उसके द्वारा ये फ्रेगमेंट्स आपस में जुड़ जाते हैं। तो इसे आइए नोट्स की सहायता से समझते हैं। आरएनए प्राइमर के कारण डीएनए पर आधारित डीएनए पॉलीमरेज या जिसे हम डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज कहते हैं, एंजाइम के द्वारा बहुलकन केवल फाइव टू थ्री डैश दिशा में होता है। ये हमने पढ़ लिया कि नया डीएनए जब बनेगा हमेशा five prime to three prime direction में बनेगा। Three prime to five prime ध्रुवता वाले टेम्पलेट रज्जु या टेम्पलेट स्ट्रैंड पर नए डीएनए का सतत संश्लेषण होता है। अभी हमने पढ़ा था three prime to five prime जो टेम्पलेट है स्ट्रैंड है वहां डीएनए का सतत संश्लेषण होता है और इस डीएनए के स्ट्रैंड को अग्रज रज्जुक या लीडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। फाइव प्राइम टू जो थ्री प्राइम जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है यहाँ पर डीएनए रुक रुक कर बनता है और इसीलिए इसे हम पश्चगामी रज्जुक या लेगिंग स्ट्रैंड कहते हैं। और इसी लेगिंग स्ट्रैंड पर डीएनए के छोटे छोटे खंडों का निर्माण होता है। आप देखेंगे ये खंड दूसरा, इस तरह से छोटे छोटे डीएनए के खंड अब ऐसे ऐसे बनते जाएंगे और ये जो खंड होते हैं इन्हें हम ओकाजाकी खंड या ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहते हैं, जो कि बाद में लाइगेज नामक एंजाइम की सहायता से जोड़ दिए जाते हैं। तो इनके बीच में लाइगेज नामक एंजाइम आएगा और जिसकी सहायता से ये जुड़ जाएंगे। पश्चिगामी रज्जु या लेगिंग स्ट्रैंड के प्रत्येक नए डीएनए खंडों के निर्माण के लिए अलग अलग आरएनए प्राइमर की आवश्यकता होती है। ये भी हमने पढ़ लिया था कि जो डीएनए के छोटे छोटे जो फ्रेगमेंट्स बने ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स, प्रत्येक के लिए अलग अलग आरएनए प्राइमर की आवश्यकता होती है। जितने फ्रेगमेंट्स बनेंगे उतने ही प्राइमर की यहाँ आवश्यकता है। जबकि जो कॉन्टिन्यूअस जो स्ट्रैंड बनता है वहां पर केवल एक स्टार्ट में एक आरएनए प्राइमर की जरूरत होती है और उसके बाद किसी भी और आरएनए प्राइमर की यहाँ पर जरूरत नहीं होती है। अंत में आरएनए प्राइमर श्रृंखला से हट जाता है। आरएनए प्राइमर इस डीएनए के जो दोनों ही स्ट्रैंड बने हैं यहाँ से हट जाएंगे और इस तरह से उक्त जो रिक्त स्थान होगा उसे भरने के लिए आरएनए पॉलीमरेज सहायता करेगा। तो इस तरह से डीएनए से डीएनए की सिंथेसिस कंप्लीट होती है।